दिपिका पादुकोन के फिल्म पदमावत बॉक्स ओफिस पर अच्छा बिजनस कर रही है फिल्म में दिपिका और अन्वीर की जम कर तारीफ भी हो रही है लेकिन दर्शकों के जहन में दिपिका का जोहर सीन सबसे यादगार रहा फिल्म के जोहर सीन में हर कोई उनकी एक्टिंग देखकर हैरान रहे गया लेकिन क्या आपको पता है दिपिका के माता पिता को उनकी फिल्म का सबसे इंपॉर्टेंट सीन पसंद नहीं आया जी हाँ य मरते हुए देखना उनके parents के लिए काफे मुश्किल था दिपिका ने बताया मेरे parents ने यह फिल्म देखी और उन्हें मुझ पर गर्व हो रहा था film देख्ते हुए उनका reaction ऐसा था कि जैसे सोच रहे हों कि क्या यह हमारी बेटीैं धरसे मैं उनके साथ ज्यादा नहीं रहती ऐसे में उन्हें पद्मवत की कहानी का कोई आइडिया नहीं था लेकिन फिल्म के आखरी 15 मिनट मेरे माता पिता के लिए बेहत दर्द भरे साबित हुए मुझे ऐसा देखना उनके लिए बेहत मुश्किल साबित हुआ जोहर के दौरान मैं अपनी जान देती उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आया बताने कि 25 जनवरी को रिलीज हुई दिपिका पादुकोंड की फिल्म पद्मवत रोज नए रिकॉर्ड बना रही है इंडिया में 100 करोड कमा चुकी ये फिल्म दुनिया भर में 200 करोड से ज्यादा की कमाई कर चुकी है आपको हु झाल